हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं Baidyanath Triphalachurna के बारे में। जी हाँ, वैद्यनाथ का त्रिफलाचूर्ण बहुत ही उपयोगी साबित होता है, खासकर कब्ज की समस्या में, गैस की समस्या में, बदहजमी की समस्या में, डकार आता है, साथ ही साथ Piles की समस्या में भी ये बहुत ही उपयोगी माना जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो आज हम बात करेंगे Baidyanathtriphalachurna के अंदर क्या मेन कंटेंट मिला होगा, क्या इसका उपयोग है, इसका काम करने का तरीका क्या है, क्या इसका साइड इफेक्ट, क्या प्रिकॉशन, मतलब इस चूर्ण की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर। वैद्यनाथ के त्रिफलाचूर्ण में जो हमारे तीन मेन आयुर्वेदिक कंटेंट मिले होंगे, जी हाँ, सबसे पहले होगा यहाँ पे आंवला जो कि आयुर्वेदिक है, पता ही है, दूसरा है हरड़, तीसरा है बहेड़ा। ये तीन कंटेंट इस चूर्ण के अंदर मिले हुए होते हैं। मैन्युफैक्चर की बात करें तो श्री बैद्यनाथ आयुर्वेद भवन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है। 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और एक हजार यानी कि 500 ग्राम चूर्ण की कीमत लगभग 150 से 180 के आसपास होती है डियर। बात करेंगे यूजेस की। जी हाँ, मेनली आपका जब क्या होता है, अपच हो जाता है, इंडाइजेशन होता है, बावेल यानी कि जब आपका मल या आपका जो फीकल मैटर अच्छे से निकल नहीं पाता, उसी से जुड़ा जो कब्ज होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है, उसको दूर करेगा ये चूर्ण। साथ ही साथ Piles की समस्या में भी बहुत उपयोगी माना जाता है ये चूर्ण। और जो ओवरवेट, ओबेसिटी और भी कई फायदे हैं इस चूर्ण को लेने के, जो हम इसके आगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में समझेंगे। जी हाँ, बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। देखिए, इसमें तीन कंटेंट टोटल मिले होंगे, हर एक कंटेंट का अलग-अलग रोल होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे आंवला की। देखिए, आंवला को पता ही है कि एक ऐसा सबस्टांस है या एक ऐसा फल है जिसमें फाइबर सबसे ज्यादा मात्रा में मिला होता है, जो कि आपके पाचन तंत्र को, फाइबर करता क्या है, आपके पाचन तंत्र को साफ रखता है और कब्ज की समस्या में राहत देने का काम करता है। साथ ही साथ आंवला में जो विटामिन सी मौजूद होता है वो आपके इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, साथ साथ आपके स्किन में ग्लो लाने के लिए, स्किन में निखार लाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और साथ ही साथ आंवला हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है। जब मेटाबॉलिज्म वगैरह बढ़ाएगा तो अच्छे से खाना पचेगा, जिससे हमारा कब्ज वगैरह की समस्या भी दूर हो जाएगी। बात करेंगे डियर हरड़ क्या करता है। देखिए, हरड़ में क्या होता है, लैक्सेटिव प्रॉपर्टी होती है। तो लैक्सेटिव प्रॉपर्टी का क्या होता है, जो स्टूल को और इजिली पास कराएगा, जो आपकी दस्त है, कब्ज की समस्या है, वो दूर हो जाएगी। बात करेंगे बहेड़ा क्या करेगा। देखिए, बहेड़ा में एक तरह से एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी होती है, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होती है, साथ साथ उसमें भी लैक्सेटिव प्रॉपर्टी होती है, जो कि आपका कब्ज की समस्या, साथ ही साथ Piles में जो भी इंफेक्शन वगैरह हुआ है उसको ट्रीट करने के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होता है। तो इस प्रकार से ये तीनों अमाउंट अलग-अलग अपना रोल प्ले करते हैं। बात करेंगे इसके डोजेस की, तो इसका डोज डॉक्टर जितना आपको टाइम लेने के बताए उतना आप ले सकते हो। नॉर्मल डोज की बात करें तो 6 से 12 ग्राम वाटर के साथ खाने के बाद आप इसे क्या कर सकते हो, ले सकते हो डियर। बात करेंगे इसके प्रिकॉशन की, तो जितना डोज बताया गया है उससे बढ़ा के कभी ना लें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, डायरेक्ट सनलाइट में न रखें। साथ ही साथ इसको यूज करने से पहले इसका लेबल का डायरेक्शन अच्छे तरीके से जरूर पढ़ें। बात करेंगे इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो जैसा कि आपको पता है इसमें जो भी कंटेंट है सब के सब आयुर्वेदिक है, तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता और इसका असर बहुत अच्छा देखने को मिलता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Baidyanath Triphalachurna. जी हाँ, एक ऐसा चूर्ण जो कि कब्ज की समस्या में, बदहजमी की समस्या में, अपच की समस्या में, डकार में, साथ ही साथ Piles की समस्या में बहुत ही ज्यादा उपयोग किया जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। इस चूर्ण की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला टैबलेट किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ऐसे ही और इंफॉर्मेटिव मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो चैनल का प्लेलिस्ट सेक्शन जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.